हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है। RRB NTPC 2019 का CBT-1 का मैथ्स का सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिसमें 28 दिसंबर 2020 से 3 फरवरी 2021 तक जितने भी शिफ्ट में एग्जाम हुए सभी शिफ्ट के सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुके हैं। इन सब के वीडियोस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। आज के क्लास में 4 फरवरी 2021 का पहला शिफ्ट का सॉल्यूशन करेंगे और इन सब का सॉल्यूशन पहले ही कंप्लीट हो चुका है। इनके वीडियोस देखने के लिए प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो शुरू करते हैं, उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। पहला सवाल है, 5 से 14 तक की सभी प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, n into N plus one बटा टू और इसका होल स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ से कह रहा है कि 5 से 14 तक का निकालना है। तो ये जो फॉर्मूला है ये कहाँ से लगता है, 1 से लेके मान लीजिए n तक है तो यहाँ पर ये लगेगा। तो शुरू से नहीं दिया हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ से 1 से ये 4 तक मिसिंग है तो हम लोग 1 से 14 तक निकालेंगे, उसमें 1 से 4 तक निकाल के माइनस कर देंगे तो 5 से 14 तक निकल जाएगा। तो यहाँ पर ये फॉर्मूला का दो बार यूज करेंगे, एक बार 1 से 14 तक निकालने में, जिसमें कि n हमारा हो जाएगा क्या, 14। ठीक है, तो इसमें रखेंगे तो 14 गुना 14 एक 15 बट्टा दो और इसका होल स्क्वायर, माइनस कर देंगे 1 से 4 तक, तो यहाँ पर n हो जाएगा 4। ठीक है, तो 4 गुना 4 प्लस 1 5 बटा दो इसका होल स्क्वायर, तो ये कट जाएगा 7 बार में और ये कट जाएगा 2 बार में। इधर हो गया पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच का होल स्क्वायर, इधर हो गया पाँच दूना दस का स्क्वायर। तो आप यहाँ पर फार्मूला भी लगा सकते हैं, नहीं तो आप देखिए यहाँ इकाई अंक 5 है तो इसका स्क्वायर करना आसान है, तो 5 का तो 25 हो जाएगा, उसके बाद बचा क्या 10, तो 10 का अगला नंबर यानी कि 11 से गुना करके यहाँ लिखेंगे तो ग्यारह दही एक सौ दस हो जाएगा। उसमें माइनस करना है 10 का स्क्वायर यानी कि 100। जब अंतर लेंगे तो कितना बचेगा, ये बच जाएगा 10,925। तो ऑप्शन नंबर 2 में है, ये इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। एक्स और वाई एक कार्य को क्रमशः 28 दिन और 20 दिन में पूरा कर सकते हैं। एक्स ने अकेले कार्य शुरू किया, 4 दिन बाद वाई उसके साथ कार्य में शामिल हो गया और कार्य पूरा होने तक उसके साथ कार्य किया। कार्य कितने दिन तक चला? ठीक है, देखिए एक्स है और वाई है, एक्स करता है 28 दिन में, वाई करता है 20 दिन में, तो टोटल वर्क इन दोनों का एलसीएम 140 हो जाएगा। ठीक है, डिवाइड करेंगे 5 आएगा, इधर 7 आएगा। अब यहाँ कह रहा है कि एक्स ने अकेले कार्य शुरू किया और 4 दिन तक कार्य किया, तो 4 दिन में एक्स द्वारा कितना काम होगा, एक्स का एफिशिएंसी 5 है तो 4 दिन में पाँचों के 20 यूनिट काम होगा, तो 20 आप इसमें माइनस कर दीजिए तो बचा कितना 120 यूनिट। ये जो किया गया काम है किसके द्वारा है, ये एक्स के द्वारा। ठीक है, अब दोनों साथ में कर रहा है क्योंकि चार दिन बाद वाई भी उसके साथ शामिल हो गया, तो दोनों का कुल इफिशियंसी कितना होगा, पाँच प्लस सात बारह। तो बारह यूनिट के हिसाब से एक सौ बीस यूनिट काम को करने में कितना टाइम लगेगा, तो बारह से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, दस दिन। ठीक है, तो दस दिन यहाँ हो गया और यहाँ पर एक्स किया था चार दिन, तो दस प्लस चार चौदह दिन टोटल काम चला। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। चक्रवृद्धि ब्याज की एक निश्चित दर पर एक धनराशि दो वर्ष में चौंसठ सौ और चार वर्ष में इक्यासी सौ हो जाती है। चक्रवृद्धि ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर दो से चार वर्ष यानी कि दो वर्ष का गैप है, तो दो वर्ष में देखिए यहाँ पर किस रेशियो में ये बढ़ा है, तो जीरो जीरो काट देंगे तो ये आ जाएगा कितना, चौंसठ अनुपात इक्कीस। ये दो वर्ष का टाइम है। तो एक वर्ष का निकालने के लिए इसका वर्गमूल लेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ अनुपात नौ। तो यहाँ आठ से नौ एक वर्ष में हो रहा है, तो एक का ब्याज मिल रहा है किसके ऊपर, आठ के ऊपर, तो एक बट्टा आठ होता है कितना, साढ़े बारह परसेंट। तो साढ़े बारह परसेंट इसका रेट होगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यदि x अनुपात y ये है तो इसका मान निकालना, तो सिंपल सा है, वैल्यू रखेंगे यहाँ पर, रखने से क्या होगा, चौंसठ चौंसठ माइनस सत्ताईस, ठीक है, और ये इधर हो जाएगा चौंसठ प्लस सत्ताईस। तो चौंसठ में सत्ताईस माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, सात, और इधर तीन सैंतीस, इधर हो गया कितना अस्सी और ग्यारह, ये हो जाएगा नाइन्टी वन, सैंतीस अनुपात इक्यानवे, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। अंक ये दे रखा है से बनी पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, पांच अंकों की, तो इसमें छोटा नंबर जो है उससे शुरू करेंगे, लेकिन यहाँ पर जीरो दे रखा है जो कि सबसे छोटा है, तो अगर जीरो हम लोग शुरू में देंगे तो वो चार अंक का ही नंबर बचेगा, तो इसलिए जीरो को शुरू में हम नहीं दे सकते। इसके बाद जो छोटा नंबर है वो कौन सा है, दो है, तो दो से हम लोग स्टार्ट करेंगे, उसके बाद जस्ट जीरो देंगे तो बीस हो जाएगा। उसके बाद फिर बढ़ते क्रम में दे दीजिए तीन चार पाँच, तो तीन चार पाँच, बीस हज़ार तीन सौ पैंतालीस इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी में है, ये इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। यदि साइन माइनस कोसेक रूट टू है तो इसका मान निकालना। देखिए साइन माइनस कोसेक, तो कोसेक को आप लिख सकते हैं वन बट्टा साइन, यानी कहने का मतलब है कि x minus एक बट्टा एक्स बराबर कितना है, रूट दो, लिख देते हैं यहाँ पर। ठीक है, और निकालना क्या है, इसको भी आप लिख सकते हैं वन बट्टा साइन, तो यहाँ निकालना है x का क्यूब माइनस एक बट्टा एक्स का क्यूब। ठीक है, तो क्या हो जाता है फॉर्मूला, अगर मान लीजिए कि यहाँ पर k रहे तो क्या होगा, k का क्यूब प्लस का थ्री के, तो k के जगह पर क्या है रूट टू, तो रूट टू का क्यूब जब करेंगे तो ये होगा टू रूट टू, उसमें प्लस कर देंगे थ्री के, यानी कि तीन गुना रूट टू, तो थ्री रूट टू प्लस कर दीजिए, तो जोड़ने के बाद तीन दो पाँच रूट टू इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो। आगे बढ़ते हैं। एक दर्जी एक मीटर कपड़े के पांच टुकड़े कर सकता है, उसके पास संतावन दशमलव छः मीटर कपड़ा है, वह इस कपड़े के कितने टुकड़े कर सकता है। ठीक है, तो देखिए संतावन दशमलव छः, तो पहले संतावन आप अलग करिए, एक मीटर के पाँच टुकड़े कर रहा है तो संतावन मीटर के कितने टुकड़े होंगे, इसको पाँच से गुना करेंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपको कितना, इधर दो सौ पचास और पैंतीस, दो सौ पचासी, दो सौ पचासी टुकड़े इधर हो गया। अब बचा हमारे पास पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स। यहाँ देखिए एक मीटर के अगर पाँच टुकड़े करेगा तो एक टुकड़े का लंबाई कितना होगा, एक बट्टा पाँच, यानी इसको आप कर सकते हैं point two metre. Point two metre एक टुकड़ा है तो पॉइंट सिक्स मीटर में कितना टुकड़ा होगा, दो का तीन गुना है तो टोटल टुकड़ा जो होगा तीन होगा। तो कुल मिला के दो सौ पचासी प्लस तीन दो सौ अट्ठासी टुकड़े बनेंगे इसके। ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। सोहन ने अपने खर्चों में पच्चीस परसेंट की कमी की, बाद में उसने खर्चों में दस परसेंट की और कमी की, उसके खर्चों में कुल मिलाकर कितने प्रतिशत की कमी हुई, ठीक है। तो सक्सेसिव फार्मूला से लगा सकते हैं यहाँ पर। देखिए पच्चीस प्लस का दस माइनस करेंगे पच्चीस, पच्चीस गुना दस बटा सौ, इतना परसेंटेज इसका टोटल कमी आएगा। तो कैलकुलेट कर लेंगे, पच्चीस से ये कट जाएगा चार बार में और चार से ये कट जाएगा टू पॉइंट फाइव, इधर हो गया जोड़ के कितना पच्चीस दस पैंतीस, पैंतीस में टू पॉइंट फाइव माइनस करेंगे तो साढ़े बत्तीस बचेगा। तो ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। The HCF and LCM of two numbers are sixty and four twenty, ठीक है, respectively. If the first number is divided by two then the quotient is sixty, the second number is. कहने का मतलब है कि एलसीएम और एचसीएफ जो है दो नंबर का वो दिया है साठ और चार सौ बीस, और उनमें से पहला नंबर जो है उसको अगर दो से डिवाइड करेंगे तो भागफल कितना बचता है, साठ बचता है। तो दूसरा नंबर निकालना है, तो यहाँ से हम लोग पहला नंबर निकाल सकते हैं। क्या हो जाएगा, भागफल साठ है और उसको दो से डिवाइड कर रहा है तो दोनों को गुना करेंगे तो वो नंबर निकल जाएगा, साठ दूना एक सौ बीस हो जाएगा। हम लोग जानते हैं कि एलसीएम गुना एचसीएफ क्या होता है, पहला नंबर गुना दूसरा नंबर। यहाँ पर साठ गुना एलसीएम है चार सौ बीस कर दीजिए, इसमें कि पहला नंबर एक सौ बीस है और दूसरा नंबर निकालना है तो इसको एन टू कर देते हैं। इसको कटाएंगे दो बार में, दो से कटाएंगे इसको, ये कट जाएगा दो सौ दस। तो एन टू का वैल्यू यानी दूसरा नंबर कितना आया दो सौ दस, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं। यदि किसी समांतर चतुर्भुज का एक कोण उसके छोटे कोण के तीन गुने से अट्ठाईस कम है तो समांतर चतुर्भुज के सबसे बड़े कोण की माप ज्ञात कीजिए। एक समांतर चतुर्भुज हम लोग बना लेते हैं, ठीक है। इसमें जो है छोटा कोण ये है और बड़ा कोण ये है, ये दोनों आमने सामने का कोण बराबर है और ये दोनों भी बराबर है। तो ये छोटा कोण को थीटा मानेंगे तो बड़ा कोण क्या होगा, क्या कह रहा है, छोटे कोण के तीन गुने से अट्ठाईस कम, यानी कि ये हो जाएगा थ्री थीटा माइनस का अट्ठाईस। और हम लोग जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज में संगत कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो दोनों को जोड़िए, थ्री थीटा प्लस थीटा, ये हो जाएगा फोर थीटा माइनस का अट्ठाईस बराबर एक सौ अस्सी करेंगे। तो यहाँ से थीटा का वैल्यू कितना होगा दो सौ आठ बटा चार, हटाएंगे ये आ जाएगा बावन डिग्री, ठीक है, एक्स का वैल्यू, ये थीटा का वैल्यू। अब यहाँ पर बड़ा कोण निकालना है तो इसमें रख देंगे थीटा का वैल्यू, तो बावन तिया एक सौ छप्पन और माइनस का उसमें अट्ठाईस करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस डिग्री इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर तीन। आगे बढ़ते हैं।
दो संख्या का अनुपात नौ अनुपात ग्यारह है। यदि प्रत्येक संख्या में छः जोड़ा जाता है तो उनका अनुपात छः अनुपात सात हो जाता है। बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए दो नंबर है, क्या रेशियो है, नौ ग्यारह, लिखते हैं नौ ग्यारह, और लास्ट का जो अनुपात है क्या है, छः अनुपात सात है। ये छः अनुपात सात किस कारण से आया, दोनों में छः जोड़ा गया, तो यहाँ पर दोनों में छः हम लोग जोड़ देते हैं। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करके अंतर लेंगे, नौ सौ तिरसठ ग्यारह छः के छियासठ, अंतर आ रहा है तीन का। इधर कितना का अंतर है, इधर छः का अंतर है, ठीक है। इस तरह से गुना करके अंतर लेंगे तो सीधा सीधा ये दो गुना है। क्या पूछ रहा है, बड़ी संख्या, बड़ी संख्या क्या है, ग्यारह है, तो इसका भी हम लोग दो गुना करेंगे तो ग्यारह दूना बाईस इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं। करण श्याम के दो गुनी तेजी से कार्य करता है, एक साथ कार्य करते हुए वे कार्य को बीस दिन में पूरा कर सकते हैं। करण अकेले उसी कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे, ठीक है। देखिए करण है और श्याम है, क्या कर रहा है कि श्याम से दो गुना से करण काम करता है, तो अगर श्याम एक यूनिट काम करेगा तो करण कितना करेगा, दो दो यूनिट, ठीक है, एक का दो गुना। अब यहाँ एक साथ काम करते हुए वे कार्य को बीस दिन में करता है, तो यहाँ से टोटल वर्क निकलेगा। दोनों जब एक साथ काम करेगा तो कितना आएगा, ये इफिशियंसी का रेशियो था, ठीक है। तो दोनों का टोटल एफिशिएंसी दो प्लस एक तीन होगा, इसको लग रहे हैं बीस दिन, तो टोटल वर्क हो गया साठ। अब इसको करण अकेले करेगा तो करण का एफिशिएंसी कितना है, दो है, तो दो से इसको डिवाइड कर दीजिए, दो से दस बार में कटेगा, दस या तीस दिन इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित आंकड़ों की माध्यिका और बहुलक का अंतर ज्ञात कीजिए। तो माध्यिका निकालने के लिए सबसे पहले इसको आरोही क्रम में लिखना होगा। लिखते हैं दो दो, उसके बाद तीन है आपको तीन बार, ठीक है, उसके बाद चार नहीं है, पाँच है दो बार, पाँच पाँच, उसके बाद छः नहीं है, सात है दो बार, सात सात, उसके बाद नौ है। टोटल कितना हो गया, तीन तीन छः चार दस, इधर भी तीन तीन छः चार दस है। तो माध्यिका क्या हो जाएगा, अगर सम है प्रेक्षणों का योग तो बीच वाला दो पद का एवरेज होता है माध्यिका, तो बीच वाला दो पद कौन सा है, ये है, तो इन दोनों का एवरेज निकालने के लिए जोड़ के दो से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो इधर आठ को दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, चार, ये हो गया माध्यिका। अब बहुलक क्या हो जाएगा, बहुलक हो जाएगा जो अधिक बार आया हुआ है, तीन है तीन बार, सबसे अधिक यही है तो तीन हो जाएगा बहुलक। दोनों का अंतर पूछ रहा है तो एक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं। ब्याज की समान दर पर चौबीस हजार के मूलधन पर दो वर्ष में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर साठ रुपया है। ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। ये दो वर्ष का अंतर क्या हो जाता है, अगर रेट एक्स परसेंट रहे तो इसका हो जाएगा एक्स स्क्वायर बट्टा सौ परसेंट, यही डिफरेंस होता है दो वर्ष का। हमारे पास मूलधन है चौबीस हज़ार, चौबीस हज़ार का एक्स स्क्वायर बट्टा सौ परसेंट, तो परसेंट के लिए भी एक सौ देना होगा नीचे, बराबर कर देंगे साठ रुपया के, जो कि डिफरेंस दिया हुआ है। तो यहाँ से दो जीरो काट देते हैं, एक जीरो और काट देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर कितना हो जाएगा, बारह से कटा दीजिए, दो बार में, बारह से पाँच बार में और दो से पाँच बार में, तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू हो जाएगा पाँच गुना पाँच पच्चीस, तो एक्स का वैल्यू कितना होगा पाँच, तो एक्स माने थे रेट वही हो गया पाँच परसेंट, तो ऑप्शन नंबर तीन। आगे बढ़ते हैं।
छह अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर इजी है, नौ लिख देंगे हम लोग छः बार, ठीक है, और उसमें सबसे छोटी संख्या जो है छः अंकों की वो कौन सा है, एक पर पाँच जीरो, तो पाँच जीरो हम लोग दे देंगे और अंतर लेंगे तो कितना बच जाएगा, ये बच जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसी वर्ग की दो आसन भुजाओं की लंबाइयों में क्रमशः पैंतीस परसेंट और पच्चीस परसेंट की वृद्धि की जाती है, परिणाम स्वरूप प्राप्त आयत का क्षेत्रफल वर्ग के क्षेत्रफल से कितना अधिक होगा। ठीक है, तो यहाँ पर सक्सेसिव फार्मूला से निकालेंगे, क्या हो जाएगा, कितना वृद्धि होगा, पैंतीस प्लस पच्चीस प्लस का पैंतीस गुना पच्चीस बटा सौ, इतना परसेंट टोटल क्षेत्रफल में वृद्धि होगा। तो कटा देंगे पच्चीस से ये चार बार में, चार से कटाएंगे इसको, चार अट्ठे बत्तीस, ये हो जाएगा सेवन फाइव। ठीक है, तो टोटल कितना हो गया, तीस बीस पचास दस साठ, और इसको जोड़ेंगे तो अड़सठ पचहत्तर। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। यदि ग्यारह बराबर ये दे रखा है तो टू एक्स का होल स्क्वायर का मान पूछ रहा है, तो हम लोग इसको इस तरफ भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, ग्यारह माइनस ग्यारह एक्स बराबर है ग्यारह एक्स। तो यहाँ से ये ग्यारह को इस तरफ भेजेंगे तो बाईस एक्स होगा, तो एक्स का वैल्यू कितना होगा, ग्यारह बट्टा बाईस, हटाने के बाद ये एक बट्टा दो हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें रखना है टू एक्स का वैल्यू निकालना था, ठीक है, दोनों तरफ दो से गुना कर दीजिए। जब दोनों तरफ गुना करेंगे तो इधर दो एक्स हो जाएगा, इधर एक हो जाएगा, दो दो कटने के बाद। ठीक है, तो दो एक्स का वैल्यू एक है तो यहाँ पर रख देंगे एक का स्क्वायर एक ही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। दो संख्याओं का योग बहत्तर है और उनके एच सी एफ और एल सी एम क्रमशः दो और एक सौ दो है, उन दोनों संख्याओं के व्युत्क्रम का योग ज्ञात कीजिए। तो मान लेते हैं दोनों नंबर क्या है, ए और बी है, तो इसका व्युत्क्रम का योग निकालना यानी एक बट्टा ए प्लस एक बट्टा बी, जोड़ेंगे तो एलसीएम ए बी हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा ए प्लस बी। देखिए यहाँ पर दोनों संख्याओं का योग दे रखा है कितना, बहत्तर, ठीक है, और दोनों संख्या का गुणनफल क्या हो जाएगा, ये एच सी एफ और एलसीएम के गुणनफल के बराबर। ठीक है, ये फॉर्मूला होता है, तो ये एक सौ दो दूना ये हो जाएगा आपको दो सौ चार, कटाएंगे ये बारह से छः बार में कटेगा, बारह एक का बारह, बारह से चौरासी, छः बट्टा सत्रह, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। एक चतुर्भुज के कोणों का अनुपात ये है, इन कोणों में से सबसे छोटे कोण की माप ज्ञात कीजिए। सबको जोड़िए, तेरह दस तेईस आठ इकतीस पाँच छत्तीस यूनिट हो रहा है। छत्तीस यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है तीन सौ साठ डिग्री, तो ये कितना गुना है, दस गुना। सबसे छोटा पूछ रहा है पाँच यूनिट है, तो पाँच का कितना हो जाएगा, पाँच ढाई पचास डिग्री, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। यदि सेक माइनस कॉसेक जीरो है तो इसका मान निकालना, तो देखिए ये कॉसेक माइनस वाला को इस तरफ भेजेंगे तो सेक थीटा बराबर हो जाएगा कॉसेक थीटा। ठीक है, अब यहाँ पर आपको देखना होगा कि थीटा के किस वैल्यू पे सेक और कॉसेक बराबर होता है, तो वो हो जाएगा पैंतालीस डिग्री पे। ठीक है, यानी थीटा का वैल्यू कितना हो गया, ये हो गया पैंतालीस डिग्री। तो यहाँ पर रखेंगे तो two sine theta two theta, तो थीटा अगर पैंतालीस है तो टू थीटा कितना होगा, पैंतालीस दूना नब्बे, तो साइन नब्बे हुआ यहाँ पर। ठीक है, साइन नब्बे कितना होता है एक, और दो भी है गुना में, तो दो गुना एक कितना हो जाएगा दो, माइनस का यहाँ पर भी कितना हो जाएगा पैंतालीस गुना नब्बे, कॉस नब्बे होता है जीरो, जीरो गुना तीन जीरो, तो दो माइनस जीरो ये कितना हो जाएगा दो।
ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। संख्याओं ये दिया है, प्रत्येक संख्या में कितना घटाया जाने चाहिए ताकि प्राप्त से समानुपात में हो। तो नंबर लिखते हैं छब्बीस, चौवालीस, छप्पन और एक सौ चार। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि दो दो पद का अंतर लेना। तो यहाँ पर अंतर लेंगे तो कितना होगा, चौदह में से छः घटा आठ, यहाँ पर अठारह हो गया, और यहाँ पर आपको हो जाएगा कितना, यहाँ पर आठ और यहाँ पर अड़तालीस हो गया। ठीक है, इसको कटा दीजिए, कैसे कट रहा है तीन बार में, कैसे कट रहा है आठ बार में, तो यहाँ पर कितना आ गया तीन अनुपात आठ। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, ये वाला जो आठ आया है इसको आप छब्बीस से गुना करेंगे और ये वाला जो तीन आया है इसको आप छप्पन से गुना करेंगे। यानी दो दो का पेयर जब हम लोग बनाएंगे तो ये दोनों का अलग बन गया, ये दोनों का अलग बन गया। तो ये वाला को इससे गुना करेंगे तो पहला वाला को इससे गुना करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए ये आठ को चौवालीस से अगर आप गुना करेंगे तो तीन को एक सौ चार से गुना करना पड़ेगा। ठीक है, आंसर उतना ही आएगा, लेकिन यहाँ चौवालीस और एक सौ चार बड़ा नंबर है तो हम लोग छोटा वाला को गुना करेंगे। तो आठ से इसको गुना कर दिए तो छब्बीस अट्ठे कितना होगा, छब्बीस चौके कितना होता है एक सौ चार, दूना दो सौ आठ हो जाएगा ये। और छप्पन तिया कितना होगा एक सौ पचास और अठारह एक सौ अड़सठ। इन दोनों का अंतर लेना है तो अंतर लेने के बाद इसको क्या करना है, ये जो रेशियो आया था इसका अंतर भी लेना है। तो अंतर आ जाएगा यहाँ पर पाँच का, तो पाँच से इसको डिवाइड कर देंगे। तो पाँच से डिवाइड करेंगे तो जो आएगा वही इसका आंसर हो जाएगा। तो अंतर लेने के बाद यहाँ पर कितना आएगा चालीस, चालीस को पाँच से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा कितना आठ, ऑप्शन नंबर तीन में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दो संख्याओं का योग चालीस और उनका गुणनफल साठ है, उनके व्युत्क्रम का योग ज्ञात कीजिए। मान लीजिए दो नंबर है ए और बी, इनका व्युत्क्रम निकालना है तो एक बट्टा ए प्लस एक बट्टा बी हो जाएगा, एलसीएम ए बी हो जाएगा, ऊपर ए प्लस बी होगा। तो दोनों का योग ऊपर देना है यानी कि चालीस और नीचे दोनों का गुणनफल यानी कि साठ। कटाएंगे बीस से दो बार में, बीस से तीन बार में, दो बट्टा तीन इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर तीन। आगे बढ़ते हैं। यदि एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः ये दिया है तो कमरे के चार दीवारों का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर चार दीवारी का जो क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, two into L plus B into H. ठीक है, तो यहाँ पर दो गुना एल प्लस बी जोड़ के देंगे तो लंबाई देखिए, लंबाई चौड़ाई ये दोनों है, लंबाई चौड़ाई दोनों को जोड़ेंगे तो पैंतालीस होगा, तो दो गुना पैंतालीस हो गया, गुना एच कितना है पैंतीस, तो पैंतीस से यहाँ पर गुना करेंगे। तो आप यहाँ पर गुना कर भी सकते हैं, नहीं तो मल्टीपल चेक कर सकते हैं। तो ये गुना कर लेते हैं, आसान है, पैंतालीस गुना नब्बे, नब्बे गुना पैंतीस, तो पैंतीस तिया एक सौ पाँच तिया तीन सौ पंद्रह, उस पर एक जीरो, इकतीस पचास, ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। एक्स और वाई एक कार्य को क्रमशः पंद्रह दिन और बीस दिन में पूरा कर सकते हैं। जेड की कार्यक्षमता एक्स से पाँच बट्टा दो गुनी है। एक साथ कार्य करते हुए एक्स वाई जेड उसी कार्य को कितने दिन में पूरा कर लेंगे। देखिए तीन लोग हैं एक्स वाई जेड। यहाँ पर क्या कह रहा है कि एक्स और वाई क्रमशः पंद्रह दिन और बीस दिन में काम पूरा कर रहे हैं, तो इसका जो एफिशिएंसी का रेशियो होगा वो क्या होगा, ये इसको कटा लीजिए आप, पाँच से कटाएंगे, पाँच चौके बीस, पाँच से तीन बार में, तो एक्स का तीन यूनिट का समय है और वाई का कितना है चार यूनिट का, तो इसका जो एफिशिएंसी होगा इसका इन्वर्स हो जाएगा, यानी कि वाई का चार एक्स में आ जाएगा और x का तीन y में आ जाएगा, ठीक है। ये दोनों का कार्यक्षमता का रेशियो आ गया। अब आगे कह रहा है कि z की कार्यक्षमता x से पाँच बट्टा दो गुनी है, तो x का चार है, चार का जब हम लोग पाँच बट्टा दो गुना करेंगे तो ये कितना आएगा, ये आएगा दस, तो z हो गया दस। अब यहाँ टोटल वर्क निकालेंगे तो टोटल वर्क कितना होगा, किसी से भी निकाल सकते हैं। x पंद्रह दिन में कर रहा है, पंद्रह गुना x का एफिशिएंसी कितना है चार, चार से गुना करेंगे। अब इसको तीनों मिल के करेगा तो तीनों का एफिशिएंसी जोड़िए, चार तीन सात दस सत्रह, तो सत्रह से इसको डिवाइड करेंगे तो साठ बटा सत्रह। कौन सा ऑप्शन है, सत्रह तीन इक्यावन नौ साठ, ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, इसका न्यूनतम मान निकालना है तो इसको आपको तोड़ना पड़ेगा। जैसे बारह कॉस स्क्वायर है तो यहाँ पर ग्यारह है तो इसको भी ग्यारह कॉस स्क्वायर थीटा प्लस का कॉस स्क्वायर थीटा कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये दोनों तो दोनों में ग्यारह ग्यारह है, जब ग्यारह कॉमन लेंगे तो अंदर बचेगा क्या, साइन स्क्वायर प्लस का कॉस स्क्वायर, जिसका मान क्या होता है एक होता है, और प्लस का कॉस स्क्वायर थीटा है, तो कॉस स्क्वायर थीटा का मिनिमम वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। तो ग्यारह प्लस जीरो ग्यारह ही इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यदि x बराबर बारह वाई बराबर सात है तो इसका मान निकालना, तो ये क्या है, ऊपर जो है नीचे वाला को तोड़ेंगे हम लोग, नीचे वाला को तोड़ दीजिए, क्या होगा x प्लस वाई का फॉर्मूला है, तो एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर और माइनस का एक्स वाई, ये फॉर्मूला होता है। अगर ऊपर से हम लोग नीचे कटा दें तो ये दोनों कट जाएगा, ऊपर बचेगा एक और नीचे बचेगा एक्स प्लस वाई, यानी कि दोनों को जोड़ के देना है, बारह सात उन्नीस, तो एक बट्टा उन्नीस इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, दो बर्तनों की धारिता क्रमशः एक सौ बत्तीस और उनहत्तर लीटर है। उस अधिकतम आकार के कंटेनर की धारिता ज्ञात कीजिए जिससे दोनों बर्तनों की सामग्री को पूर्णतः मापा जा सके। तो वो अधिकतम जो कंटेनर होगा धारिता वाला वो क्या होगा, इन दोनों का एच सी एफ। तो एक सौ बत्तीस और एक सौ उनहत्तर का उनहत्तर का एच सी एफ कितना होगा, तीन दो पाँच एक छः, तीन के मल्टीपल में तोड़ेंगे, तीन गुना तीन चौके बारह, तीन चौके बारह, इसको भी तीन गुना तेईस। तो यहाँ पर देखिए हाईएस्ट जो कॉमन फैक्टर है वो क्या है, तीन है, तो एच सी एफ हो गया हमारा तीन, तो तीन लीटर उसका धारिता होगा। लेकिन यहाँ पर आंसर क्या है, क्यूबिक सेंटीमीटर में, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, तीन हज़ार कर देंगे, क्योंकि एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब बराबर होता है एक लीटर, ठीक है। तो उसी तरह से तीन लीटर बराबर हो जाएगा तीन हज़ार सेंटीमीटर क्यूब, इसी लिख सकते हैं इसको, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं, एक टेलीविजन निर्माता एक टीवी सेट को चौबीस हज़ार सात सौ पचास में बेचकर दस परसेंट का लाभ कमाता है। यदि उत्पादन लागत में पंद्रह परसेंट की वृद्धि होती है तो पंद्रह परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए उसे टीवी सेट का नया विक्रय मूल्य कितना रखना चाहिए। देखिए चौबीस हज़ार सात सौ पचास में बेच रहा है, जिसके कारण ये इसको दस परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी ये जो चौबीस हज़ार सात सौ पचास है ये क्या है, ये एक सौ दस परसेंट का वैल्यू है, ठीक है। तो क्रय मूल्य निकालने के लिए क्या करेंगे हम लोग, एक सौ दस से डिवाइड करेंगे और सौ से गुना करेंगे। परसेंटेज दे भी सकते हैं दोनों जगह, या तो नहीं भी दे सकते हैं। कटाइए इसको, जीरो जीरो कटेगा, ग्यारह से कटेगा, दूना बाईस और ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह पचे पचपन, ये कितना आ गया बाईस हज़ार पाँच सौ। ये आ गया क्या कॉस्ट प्राइस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर उत्पादन लागत में पंद्रह परसेंट की वृद्धि होती है। पंद्रह परसेंट को अगर फ्रैक्शन में लिखें तो ये कितना होगा, तीन बट्टा बीस, यानी बीस पर तीन का वृद्धि, तो टोटल वृद्धि कितना होगा, तेईस बट्टा बीस। ये नया कॉस्ट प्राइस होगा, ये उत्पादन लागत में जो पंद्रह परसेंट का वृद्धि हुआ उसके बाद। अब ये वृद्धि के बाद फिर इसको पंद्रह परसेंट का लाभ चाहिए, तो फिर पंद्रह परसेंट का लाभ चाहिए तो फिर इतना ही बेचेगा तेईस बट्टा बीस में, तो तेईस बट्टा बीस से फिर से गुना करना पड़ेगा। ठीक है, अब यहाँ आप क्या करिए, जीरो जीरो काट दीजिए, तो यहाँ पर हो गया कितना, दो दूना चार, चार से इसको डिवाइड कर देते हैं, चार पंचे बीस, चार छः के चौबीस, और यहाँ पर टू फाइव हो जाएगा। इतना गुना करना पड़ेगा, लेकिन गुना नहीं करेंगे हम लोग, मल्टीपल चेक करेंगे। या तो आप तेईस का मल्टीपल चेक कर लीजिए, नहीं तो इसमें देखिए छः पाँच ग्यारह दो तेरह पाँच अठारह, ये नौ का मल्टीपल है, तो नौ का मल्टीपल वाला देखेंगे कौन सा ऑप्शन है। आठ दो दस सत्रह पाँच बाईस छः अट्ठाईस दो तीस पाँच पैंतीस, नौ का नहीं है। सात दो नौ सात पाँच बारह छः अठारह पाँच दो सात, ये भी नौ का नहीं है। पाँच दो सात छः तेरह पाँच अठारह सात नौ सोलह दो अठारह, ये नौ का मल्टीपल है। छः दो आठ सात पंद्रह पाँच बीस छः छब्बीस दो अट्ठाईस पाँच तैंतीस, ये भी नौ का मल्टीपल नहीं है। तो एक ही ऑप्शन बचा हमारे पास, ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक लंबवृत्तीय बेलन में वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात पाँच अनुपात नौ है। बेलन की ऊंचाई और बेलन की त्रिज्या का अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच, और इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का होता है two pi r into r plus h. ठीक है, और यही दोनों का रेशियो दे रखा है पाँच अनुपात नौ, तो यहाँ पर बैठा देंगे, कटाइए, टू पाई आर कट जाएगा दोनों ऊपर नीचे, ऊपर बचा एच नीचे आर प्लस एच, यानी एच का वैल्यू कितना है, पाँच है। तो यहाँ देखिए एच का तो पाँच है, तो आर का कितना बचा, दोनों को जोड़ के नौ है, जिसमें एच पाँच है तो आर बचा चार, तो यही हो गया पाँच चार रेशियो। बेलन का ऊंचाई पाँच है और त्रिज्या चार है, तो पाँच अनुपात चार इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या कर रहा है, लगभग कितने डिग्री मान का केंद्र कोण बच्चों की फीस पर किए गए व्यय को निरूपित करेगा। ठीक है, तो बच्चों की फीस कहाँ है, यहाँ बारह दशमलव सात पाँच परसेंट। तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए केंद्रीय कोण कितना होगा, तीन सौ साठ डिग्री, तो तीन सौ साठ डिग्री है टोटल। अगर इसको हम लोग परसेंटेज में निकालें तो एक परसेंट निकालने के लिए इसको सौ परसेंट से डिवाइड करना पड़ेगा, यानी ये तीन सौ साठ सौ परसेंट का वैल्यू है, एक परसेंट का निकालने के लिए इसको सौ से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा कितना, थ्री पॉइंट सिक्स डिग्री, यानी एक परसेंट का वैल्यू आ गया आपको थ्री पॉइंट सिक्स। अब देखिए यहाँ पर कितना है, बारह पचहत्तर, तो बारह डिग्री का अगर बारह परसेंट का अगर हम लोग निकालें तो कितना होगा, बारह तिया छत्तीस और सेवन पॉइंट टू, छत्तीस सात तैंतालीस दशमलव दो डिग्री कितना आ गया। तो इससे बड़ा जो होगा वही आंसर होगा, लेकिन इससे बड़ा दो ऑप्शन है हमारे पास, ये और ये, पचास तो ज़्यादा है, तो पॉइंट सेवन फाइव का निकाल लेते हैं। देखिए एक परसेंट का इतना है तो पॉइंट सेवन फाइव का कितना हो जाएगा, इसका तीन चौथाई, जब तीन चौथाई निकालेंगे थ्री पॉइंट सिक्स का तो ये कितना आएगा, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि टू पॉइंट सेवन। जोड़िए इसको पैंतालीस दशमलव नौ, तो ये किसके करीब है, छियालीस डिग्री, तो ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, इस वर्ष में दोनों विषय की पुस्तकों की बिक्री का अंतर सबसे कम था, तो निकाल लेते हैं। ये वर्ष है और ये पुस्तक का नाम है, इधर वर्ष दिया है, तो यहाँ पर अंतर है 150 का, यहाँ पर कितना का अंतर है, ये है आपको 125 का, ठीक है। और यहाँ पर, यहाँ पर है आपको 15 और एक, 115 का, और यहाँ पर हो जाएगा आपको पचासी, एक सौ पचासी का। तो सबसे कम यहाँ पर 115 2005 का है, यही इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। इसमें कह रहा है कि यहाँ पर जनवरी 2015 की तुलना में अप्रैल 2015 में कारों के अलावा कितने और वाहन पंजीकृत किए गए। इसमें कि कार जो है ब्लैंक वाला है और ग्रे जो है टोटल व्हीकल है। अगर हम लोग जनवरी 2015 का देखें तो टोटल व्हीकल 27 है, कार है 21, तो अन्य जो वाहन होगा वो कितना होगा, 27 माइनस इक्कीस यानी कि 6 हो जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर अप्रैल में कह रहा है, तो अप्रैल में अगर देखें तो यहाँ 35 है और जिसमें कार 20 है, तो अन्य कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 15। तो इन्हीं दोनों का अंतर पूछ रहा है, तो अंतर कितना का है, 9 का, तो 9 इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर 2 में है 9000, क्योंकि यहाँ पर जो दिया है वो क्या है, नंबर्स इन थाउजेंड्स, ठीक है, तो 9000 इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। मनोरंजन पर खर्च किए गए धन की तुलना में वह भोजन पर कितना अधिक खर्च करता है, तो मनोरंजन देखिए 20%, भोजन 50%, कितना अधिक कर रहा है, 30%। तो 30% किसका निकालना है, टोटल व्यय इसका है 3500, तो 3500 का 30%, तो पैंतीस दिया एक सौ पाँच यानी कि 1050 इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तो ये लास्ट सवाल था। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।